Hello friends, welcome to my channel. अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो आज हम बनाने वाले हैं gajarkikheer. आपने gajarkahalwa तो बहुत खाया होगा, मगर इतनी यम्मी और टेस्टी gajarkikheer पहली बार खाएंगे। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक लीटर दूध लेकर उसे गर्म कर लिया है। फुल गर्म करना है, जैसे कि आप दूध को औटाते हैं। अब चलिए मैं आपको इसमें पड़ने वाले इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ। एक टेबल स्पून मैंने काजू काट लिए हैं, एक टेबल स्पून बादाम काट लिया है, ये सात से आठ इलायची है, हरी इलायची, एक टेबल स्पून milk powder है, दो टेबल स्पून चावल का आटा है। आप चाहें तो चावल, कच्चा चावल लेके उसे ग्राइंड कर सकते हैं। ये मैंने चार गाजर कद्दूकस कर ली हैं। अब मैं हरी इलायची और एक चम्मच चीनी को आपस में कूट लूँगी अच्छी तरीके से, ताकि इलायची के जो दाने होते हैं ना वो बाहर आ जाएं और बहुत अच्छी सी ये खुशबू देते हैं। ये देखिए दूध गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा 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 करके चावल का आटा डालूंगी और कंटिन्यूसली इसको स्टर करूंगी। अगर आप चावल का आटा डालने के बाद या फिर आपने जो चावल पीसे हैं उनको डालने के बाद छोड़ देते हैं तो चावल नीचे लग जाएंगे और फिर खीर में जलने की स्मेल आएगी। ये हमारा चावल का आटा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी गाजर। जो गाजर मैंने कद्दूकस करके रखे थे ना, वो मैंने डाल दिए हैं। इसको भी चलाएंगे, थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। साथ ही डाला है मैंने एक table spoon milk powder. Milk powder से खीर का टेस्ट बहुत बहुत ही अच्छा हो जाता है। milk powder डालने के बाद मैंने इसको विस्क से इसको स्टर किया था। विस्क से स्टर करने से जो है ना, जो लम्स नहीं पड़ते हैं milk powder के। ये देखिए खीर अच्छे से ऊपर आ रही है, यानी पक गई है। छोटी इलायची जो हमने चीनी के साथ पीसी थी वो डाल दी है। कंटिन्यूसली हम चलाते रहेंगे। ये तो आप भी जानते होंगे कि खीर को छोड़ते नहीं हैं, वो लग जाती है। मैंने थोड़े से धागे केसर के पानी में भिगो लिए थे, ये भी इसमें डाल दिए हैं। इससे बहुत प्यारा सा कलर खीर का आ गया। अब मैं इसमें डालूंगी वन एंड हाफ बाउल यानी डेढ़ सौ ग्राम के करीब शुगर। दूसरे साइड में मैं असली घी में ड्राई फ्रूट को रोस्ट करूँगी। मैंने पहले नारियल के टुकड़ों को रोस्ट किया है। ये बहुत जल्दी जल जाते हैं तो इनको काफ़ी ध्यान से रोस्ट करना होता है। फिर मैंने बादाम और काजू एक साथ ही रोस्ट कर लिए हैं। इन रोस्ट किए हुए ड्राई फ्रूट को मैं खीर के ऊपर डाल दूँगी क्योंकि खीर बन चुकी है। ये बीच में जो आप येलो सर्कल देख रहे हैं ना, ये मैंने येलो फूड कलर से बनाया है ताकि देखने में ये खूबसूरत लगे। मैंने सारे ड्राई फ्रूट खीर के ऊपर डाल दिए हैं। थोड़ा सा गाजर जो कद्दूकस किया हुआ था वो भी गार्निशिंग के लिए डाल दिया है ताकि देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगे। अब हम इसकी सर्विंग करेंगे। बाउल में हमने खीर निकाल लिए हैं और ऊपर से बच्चों को अट्रैक्ट करने के लिए मैंने टूटी फ्रूटी डाला था। देखिए कितना प्यारा लग रहा है ना, टूटी फ्रूटी देखने के बाद तो बच्चे रुके ही नहीं। और खाने के बाद दोबारा फिर एक एक बाउल की और डिमांड की गई। और मेरे <laughs> बच्ची जो है ना छोटी वाली, वो तो कह रही थी मैं स्कूल में लेकर जाऊंगी। मैंने कहा बेटा आप lunchbox में खीर कैसे ले जाओगे। उम्मीद है आपको मेरी ये recipe पसंद आई होगी, तो please like and subscribe my channel. एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा, ज़बरदस्त टेस्ट है। इस खीर को खाकर मेरी तारीफ़ तो की ही गई, आपकी भी बहुत तारीफ़ होगी, तो वाह वाह लूटिए।
Please like and subscribe my channel for more videos, more recipes. Stay connected. Thanks for watching.